नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। आज हम देखने वाले हैं Bpsc का प्रैक्टिस सेट और डेली बेस पे आपका यहाँ पे सेट जो है करवाया जा रहा है, तो आप इसको डेली बेस पे देखते रहिएगा। और ये जो आपका प्रैक्टिस सेट है आपका रुक्मिणी का है, यानी Platform का है। ये आपका वॉल्यूम वन प्रैक्टिस सेट है। देखिए ऊपर लिखा हुआ है वॉल्यूम वन और ये आपका न्यू प्रैक्टिस सेट मार्केट में लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो इस बुक की अगर हम बात कर लेते हैं तो इसमें आपका पंद्रह प्रैक्टिस सेट दिया हुआ है। डेली हम एक एक सेट देखते हुए इसको हम जल्द कंप्लीट करेंगे। तो वीडियो को आप सभी लोग शुरू से अंत तक देखिएगा, सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और देखिए बिहार दरोगा का भी यहाँ पे सेट जो है स्टार्ट कर दिया गया है। अगर आप बिहार दरोगा का तैयारी कर रहे हैं तो आप इसको भी देख सकते हैं। आपको यहाँ से भी क्वेश्चन जो है रिवीजन करने में आपको बहुत ही बेहतर होगा, क्योंकि बिहार दरोगा में आपका gk जीएस का सेट आता है और प्लस Bpsc में भी आपका gk जीएस का सेट आता है, तो वहाँ से आप रिवीजन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न हम देख लेते हैं। तो देखिए ये हमारा जो है सेट नंबर फाइव है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए पहला प्रश्न जो है इसमें दोस्तों मिलान करने वाला है। लेखक दिया गया है और आपका यहाँ पे पुस्तक दिया गया है, तो हम मिला लेते हैं। देखिए जो आपको पहले आता है आप उसको मिलाएंगे तो आपके लिए बेहतर होगा। जैसे हमको पहले अगर बात कर लेते हैं तो जो महात्मा गांधी हैं तो इनका देखिए आपका हो जाएगा हिंद स्वराज, ठीक है, हिंद स्वराज हो जाएगा। रविन्द्रनाथ टैगोर की बात कर लेते हैं तो ये आपका गीतांजलि हो जाएगा। खुशवंत सिंह, इनका हो जाएगा a train to Pakistan, Khushwant Singh a train to Pakistan हो जाएगा। और सुरेंद्र नाथ बनर्जी की बात कर लेते हैं तो इनका आपका हो जाएगा ए नेशन इन मेकिंग। तो आप सब लोग ऑप्शन याद रखेंगे, सी हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोला है कि इंडिया फॉर इंडियंस किताब जो है किसने लिखा है, तो ये जो आपका लिखा गया है आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। देखिए इंडिया फॉर इंडियंस किताब की जो रचना है दोस्तों ये सी आर दास के द्वारा जो है लिखा गया है, ठीक है। और कुछ पुस्तक के बारे में जैसे हम समझ लेते हैं इसमें, तो जैसे आपका यहाँ पे हिस्ट्री ऑफ हिंदू केमिस्ट्री की बात कर लेते हैं तो पी सी राय हो जाएंगे। सोवियत एशिया की बात कर लेते हैं तो आपके यहाँ पे हो जाएंगे जे एल नेहरू, यानी जवाहरलाल नेहरू हो जाएंगे। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे इनमें से कोई नहीं होगा। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, तो बोला है कि सांप्रदायिक निर्णय जो है आपका 1933, यही हमारा गलत हो जाएगा। देखिए सांप्रदायिक निर्णय की जो घोषणा है 16 अगस्त 16 अगस्त 1932 में यहाँ पे हुआ था। तो बाकी हमारा जो सही उसको देख लेते हैं। जैसे भारतीय जल सेना अधिनियम जो है उन्नीस सौ सत्ताईस, सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है 1930 हो जाएगा। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन जो है हमारा यहाँ पे 1931 हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, निम्नांकित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, गलत कौन सा है।
देखिए बक्सर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था, सहायक संधि अठारह सौ तिरसठ, जो कि यही हमारा गलत हो जाएगा, ठीक है, तो याद रखेंगे। और जो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार की समाप्ति जो है अठारह सौ तैंतीस सही है। ब्रिटिश नागरिकों एवं कंपनियों के लिए अठारह सौ तेरह में भारत यानी भारत में व्यापार का खोला गया ना, खोला जाना, ये भी हमारा सही हो जाएगा। देखिए जो आपका सहायक संधि है दोस्तों सत्रह सौ सत्रह सौ अंठानवे में, ठीक है, सत्रह सौ अंठानवे में। आगे है, इनमें से कौन सा कथन जो है सही नहीं है, यानी कौन सा इसमें आपका जो कथन है गलत है, तो गलत हमारा हो जाएगा महात्मा गांधी का जन्म जो है गांधीनगर में हुआ था, यही हमारा यहाँ पे गलत हो जाएगा। महात्मा गांधी का जन्म जो है गुजरात के पोरबंदर में दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में हुआ था। बाकी डॉक्टर एनी बेसेंट थियोसोफी, थियोसोफिस्ट थी। थियोसोफिकल सोसाइटी का जो अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय जो है मद्रास में है। स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना किया था, ये सही है। निम्नलिखित में से किसने गांधी जी के आंदोलन को राजनैतिक फिरौती कहा है? राजनैतिक फिरौती कहा है, आंसर हो जाएगा लॉर्ड लिनलिथगो, ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। वर्धा में सेवाग्राम आश्रम को किसने स्थापित किया है? तो आंसर हो जाएगा option number B Mahatma Gandhi, हो जाएगा महात्मा गांधी। आगे प्रश्न है कि देवबंद के उस विद्वान का नाम बताइए जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। तो महत्वपूर्ण भूमिका यहाँ पे निभाया है, आंसर हो जाएगा option number A Abul Kalam Azad. Abul Kalam Azad याद रखेंगे। देखिए अबुल कलाम आज़ाद का जो जन्म हुआ था अठारह सौ अट्ठासी में मक्का में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस जो है आधारित था किस पर? तो उन्नीस सौ उन्नीस आप सभी लोग याद रखेंगे माउंटेग्यू चैम्सफोर्ड रिपोर्ट पर आधारित था, ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए सही आंसर हो जाएगा। माउंटेग्यू उस समय भारत सचिव और चैम्सफोर्ड भारत का वायसराय था। निम्न में से कौन कैबिनेट मिशन योजना का सदस्य नहीं था? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा लॉर्ड एमरी। लॉर्ड एमरी नहीं था, बाकी लॉर्ड पैथिक लॉरेंस हो जाएगा, ए बी अलेक्जेंडर हो जाएगा और सर स्टेफोर्ड क्रिप्स हो जाएगा। तो इसका जो ट्रिक है काल है, काल, काल से आप सब लोग समझिएगा कौन कैसे क्या होगा, ठीक है। चलिए आगे हमारा प्रश्न है, निम्न में से किस देशीय रियासत को अंग्रेजों ने अपने क्षेत्र में नहीं मिलाया था? तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका ग्वालियर। ग्वालियर को नहीं मिलाया था, बाकी सिंध को मिलाया था, अवध को मिलाया था और आपको सतारा को मिलाया था, याद रखेंगे सभी लोग।
आगे प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्ति का लक्ष्य जो है किस वर्ष में घोषित किया था? वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में। देखिए वर्ष उन्नीस सौ उनतीस यानी दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में पूर्ण स्वतंत्रता का लक्ष्य जो है कांग्रेस पार्टी ने घोषित किया था। ठीक है, तो आप इस पॉइंट को अच्छे से याद रखेंगे। फरवरी 1928 में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? तो इसमें कौन थे बताइएगा। इसमें देखिए आपके हो जाएंगे option number B, doctor M A Ansari, option number B हो जाएगा। चलिए आगे प्रश्न है कि एक वर्ष के भीतर स्वराज्य की प्राप्ति लक्ष्य था। देखिए एक वर्ष के भीतर, आंसर हो जाएगा असहयोग आंदोलन का। असहयोग आंदोलन option number D correct answer हो जाएगा। देखिए गांधी जी ने 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन जो है प्रारंभ किया था। ठीक है, गांधी जी के सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा एक कथन जो है सही नहीं है, यानी कौन सा इसमें गलत है। देखिए सत्याग्रही का उद्देश्य शत्रु को पराजित करना है, यही हमारा पॉइंट जो है गलत हो जाएगा। गांधी जी के अनुसार सत्य और अहिंसा के द्वारा बड़ा से बड़ा साम्राज्य को झुकाया जा सकता था। ठीक है, सत्याग्रही का शस्त्र अहिंसा है, सही है। सत्याग्रही को अपने संकल्प से दृढ़ विश्वास होना चाहिए। सत्याग्रही को विरोधियों के प्रति द्वेष भाव नहीं रखना चाहिए, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ है, चलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ई। अब देखिए जलियांवाला बाग जो नरसंहार हुआ है इसका आपको डेट याद होना चाहिए। देखिए तेरह अप्रैल तो हमारा ऑप्शन दिया गया, लेकिन हमारा उन्नीस सौ उन्नीस जो है हमारा यहाँ पे मेन नहीं दिया गया है। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को ये जलियांवाला बाग यानी जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ था। ठीक है, और बाकी हमारा सभी ऑप्शन यहाँ पे गलत दिया गया है। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन लगातार छः वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे हैं? आंसर हो जा, हो जाएगा अबुल कलाम आजाद। बी हमारा यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन भारतीय प्रेस की स्वतंत्रता के समर्थक थे? आंसर हो जाएगा option number C, Lord Metcalfe. Lord Metcalfe option number C. जिस गवर्नर जनरल ने दास प्रथा को समाप्त किया था वह कौन थे? दास प्रथा को देखिए ये आपके हो जाएंगे Lord Ellenborough. Lord Ellenborough option number C. Kuka आंदोलन की नींव जो है पड़ी थी कहाँ में? देखिए कूका आंदोलन आप सभी लोग याद रखेंगे दोस्तों, पंजाब में पड़ा था। कहाँ पे? पंजाब जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। कूका विद्रोह पंजाब में अठारह सौ बहत्तर में हुआ था, अठारह सौ बहत्तर में। निम्नलिखित में से कौन सी घटना महाराष्ट्र में घटित हुई है? महाराष्ट्र में आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भील विद्रोह। देखिए भील विद्रोह जो है पश्चिमी घाट में हुआ था। भील विद्रोह जो है कौन से दशक में हुआ था? तो अठारह सौ दस दशक में। ठीक है, ब्रिटिश द्वारा कुशासन का बढ़ावा लेकर, सॉरी, कुशासन का बहाना लेकर के निम्नलिखित प्रांतों में से किस एक प्रांत के शासक को हटाया या फिर शासक को हटा दिया गया था? आंसर हो जाएगा 22 का ऑप्शन नंबर ए अवध। अवध इसका सही उत्तर हो जाएगा। अवध राज्य के शासक वाजिद अली शाह को हटा दिया गया था। हड़प्पा सभ्यता में बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का जो है उपयोग हुआ था? बर्तन। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लाल रंग का, red colour, option number A correct हो जाएगा। आगे प्रश्न हमारा है, बोल रहा है कि आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित जो नदी है कौन सा है? तो सभी को याद ही होगा दोस्तों, हमारा उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सिंधु नदी। क्या हो जाएगा? सिंधु नदी इसका उत्तर हो जाएगा। अशोक का रुमनदेई स्तंभ संबंधित है किससे? तो ये जो आपका संबंधित है दोस्तों 25 का आंसर हो जाएगा बुद्ध के जन्म के स्थान, यानी बुद्ध के जन्म स्थान से है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा? ए जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। संगम, संगमकालीन साहित्य कौन को एक, यानी कौन को एवं मनन किसके लिए जो है प्रयुक्त होते हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी राजा। राजा याद रखेंगे। संस्कृत के कवि और नाटककार कालिदास का उल्लेख जो है हुआ है, कालिदास। आंसर हो जाएगा पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख में। ए जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। किस शासक वंश ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया है? तो यानी ग्राम अनु, अनुदान में दिया था। इसकी आंसर की अगर हम बात कर लेते हैं 28 नंबर, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गुप्त वंश। क्या हो जाएगा? गुप्त वंश। आगे है कि सोनगिरी का ऐतिहासिक दिगंबर जैन तीर्थ स्थल स्थित है। थोड़ा सा यहाँ पे ब्लर हो गया है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा 29 का ऑप्शन यहाँ पे सी हो जाएगा, मध्य प्रदेश में। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश में। निम्नलिखित में से किसका प्राचीन भारत की आयुर्वेद शास्त्र से संबंध नहीं है? तो शास्त्र से संबंध नहीं है तो आपका भास यानी भास्कराचार्य जो है आयुर्वेद से संबंधित नहीं है, ये आपके गणित और खगोलविद थे। बाकी धन्वंतरी हो जाएगा, चरक हो जाएगा और आपका सुश्रुत हो जाएगा। बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाभिनिष्क्रमण के रूप में जाना जाता है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर हो जाएगा उनका गृह त्याग। क्या हो जाएगा? उनका गृह त्याग जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट आपका जो पॉइंट होता है वो याद रखिए। जैसे आपका यहाँ पे जो एक आता है आपका महापरिनिर्वाण, जो आपका यहाँ पे दिया गया महापरिनिर्वाण जो है ये आपका समाधि से संबंधित है, ठीक है। और उनका जो एक आपका आता है धर्म चक्र परिवर्तन, ये आपका उनका जो होता है प्रथम उपदेश से होता है। एक स्तूप होता है, स्तूप से आपका होता है अवशेषों पर बना स्मारक होता है, ठीक है, तो याद रखेंगे सभी लोग। तैमूर लंग के आक्रमण के बाद भारत में किस राज यानी किस वंश का यहाँ पे राज्य जो है स्थापित हुआ था? तैमूर लंग। तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सैयद वंश, याद रखेंगे बी इसका उत्तर हो जाएगा। कामरूप में वैष्णव धर्म को लोकप्रिय बनाया किसने? तो ये किसने लोकप्रिय बनाया था? शंकर देव ने। किसने बनाया था? Shankar Dev, option number D. मध्यकाल में बटाई शब्द का अर्थ क्या था? देखिए बटाई शब्द का जो अर्थ है लगान निर्धारण का तरीका, ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी सही हो जाएगा। फरीद जो बाद में शेरशाह सूरी बना था, यानी शेरशाह सूरी बना ने कहाँ से शिक्षा जो है प्राप्त किया था? तो शिक्षा की अगर हम बात कर लेते हैं तो ये जौनपुर से प्राप्त किया था, सी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे अकबर ने स्वयं मारा था? देखिए अकबर की अगर हम बात कर लेते हैं, आंसर हमारा यहाँ पे 36 का क्या हो जाएगा दोस्तों? यहाँ पे देखिए आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी आधम खां को, आधम खां इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए अगर हम बात कर लेते हैं कि माहम अनगा आधम खां की जो माता का नाम था, माहम अनगा अकबर का धाई माता, पालन पोषण करने वाली माता का नाम था, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किसने अपने बादशाह पति के लिए मकबरे का निर्माण जो है करवाया था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हाजी बेगम ने। हाजी बेगम। हुमायूं का मकबरा जो है दिल्ली में स्थित है। हुमायूं का मकबरा अकबर कालीन भारत में प्रथम महत्वपूर्ण मकबरा है, याद रखेंगे सभी लोग, इंपॉर्टेंट है। राधा कन्हैया का किस्सा पुस्तक के लेखक थे। आंसर हो जाएगा नवाब वाजिद अली शाह। नवाब वाजिद अली शाह इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्यों के विशेषाधिकार तथा उन्मुक्तियों को नीच यानी निर्धारित करता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद 105। अनुच्छेद 105। संविधान के अनुच्छेद 80 के तहत राष्ट्रपति के पास विज्ञान, कला, साहित्य या समाज सेवा से संबंधित विशेष ज्ञान और व्यवहारिक अनुभव रखने वाले व्यक्तियों में से डैश व्यक्तियों को राज्यसभा में मनोनीत मनोनीत जो है किए जाने का प्रावधान है। तो आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बारह। बारह व्यक्तियों को याद रखेंगे। संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव जो है किसने रखा है? आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ई। देखिए संविधान सभा में 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तावना जो है प्रस्तुत किया है, तो सभी को याद ही होगा। आगे हम देख लेते हैं।
आगे हमारा प्रश्न है कि राज्य व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस एक को आप स्वतंत्रता की सर्वाधिक उपयुक्त व्याख्या के रूप में स्वीकार करेंगे? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्वयं को पूर्णतः विकसित करने का अवसर। डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। भारतीय संसद का सचिवालय, भारतीय संसद, संसद का सचिवालय सरकार से स्वतंत्र है, सरकार से स्वतंत्र है। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन लोकसभा के अध्यक्ष के बारे में सही नहीं है, यानी गलत कौन सा है? देखिए इसकी अगर हम आंसर की बात कर लेते हैं तो उसके पास सत्रावसान के बाद भी सत्र को बुलाने की शक्ति है, जो कि यही हमारा यहाँ पे गलत हो जाएगा। सत्र के आहूत और सत्रावसान का अधिकार जो होता है राष्ट्रपति को होता है। जो सही है उसको हम देख लेते हैं, उसके पास अनिश्चित काल तक सदन को स्थगित करने की शक्ति होता है। सदन के भंग होने के बाद भी सदन की पहली बैठक में पहले तक वह पद पर बना रहता है, ये सही है। लोकसभा की सदस्यता समाप्त होने पर उसे पद से हटा यानी हट जाना होता है, ठीक है। निम्नलिखित में से किसके बारे में स्थायी संसदीय समिति गठित जो है नहीं की जा सकती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अल्पसंख्यकों के कल्याण के बारे में। डी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे हम देख लेते हैं, आगे हमारा प्रश्न क्या है। यह आपका बोला है कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सातवां और इक्कीसवां, सॉरी सातवां और इकतीसवां हो जाएगा। आंसर हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ सत्तर के अनुसार किसी राज्य की विधानसभा के सदस्यों की न्यूनतम तथा अधिकतम संख्या जो है क्रमशः हो सकता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन हमारा यहाँ पे ई हो जाएगा, याद रखेंगे। देखिए याद रखेंगे सभी लोग, आपका 60 और अधिकतम जो होता है 500 हो सकता है, जो कि हमारा ऑप्शन में नहीं दिया गया है। भारत का सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है। इसका आशय है कि इसका आशय है कि इसके सभी निर्णयों का साक्ष्यात्मक मूल्य होता है और इस पर किसी भी न्यायालय में प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जा सकता है। आंसर हमारा यहाँ पे बी सही हो जाएगा। इसमें देखिए सूची वन और सूची टू को यहाँ पे मिलान करके बताना है। देखिए अगर हम मिलान करके बात कर लेते हैं तो जैसे हमारा यहाँ पे लोक लेखा समिति दिया गया है तो वित्तीय समिति हो जाएगा, याचिका समिति जो है आपका यहाँ पे कार्यकारी समिति हो जाएगा, स्टॉक बाजार स्कैम संयुक्त समिति जो दिया गया है ये आपका तदर्थ समिति हो जाएगा, और विभागीय समितियाँ जो है ये आपका हो जाएगा स्टैंडिंग समिति। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
आगे है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? राज्य है राज्यसभा में स्थानों का आवंटन। तो ये सब आपको याद होना चाहिए, तभी आप इसका सही उत्तर बना पाएंगे। जैसे हमारा आंध्र प्रदेश जो है अठारह यानी अठारह स्थान पे है, यानी अठारह स्थान है राज्यसभा में, जो कि ये हमारा पूरा गलत हो जाएगा। आंध्र प्रदेश में जो राज्यसभा का सीट है दोस्तों, ये आपका ग्यारह हो जाएगा, अठारह नहीं। बाकी उड़ीसा में दस है, तमिलनाडु में अठारह है, महाराष्ट्र में उन्नीस है। ठीक है, यदि उपाध्यक्ष लोकसभा की अध्यक्षता कर रहे हो तो उन्हें एक अधिकार प्राप्त है कि तो उन्हें एक अधिकार प्राप्त है कि मत बराबरी की अवस्था में मतदान जो है कर सकते हैं। आंसर जो है हमारा इक्यावन का ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, आगे हमारा प्रश्न क्या है। आगे के भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक जो है किस संबंध में होती है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, साधारण विधेयक। सी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। भारत के कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट का प्रशिक्षण निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति के द्वारा जो है किया जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी हो जाएगा, सी इसका उत्तर हो जाएगा। संविधान का कौन सा अनुच्छेद मुख्यमंत्री के दायित्वों को परिभाषित करता है? देखिए इसका जो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। संविधान का अनुच्छेद एक सौ सड़सठ, अनुच्छेद एक सौ सड़सठ मुख्यमंत्री के दायित्वों को परिभाषित करता है। और अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के अंतर्गत मुख्यमंत्री के तीन मुख्य दायित्व होते हैं। समय समय पर राज्यपाल से मिलकर शासन संचालन से अवगत कराना, राज्यपाल मुख्यमंत्री से शासन प्रबंधन के बारे में आ, बारे में जो सूचना चाहते हैं उपलब्ध कराना, किसी विषय पर एक मंत्री ने निर्णय ले लिया हो तो और राज्यपाल उस विषय पर कैबिनेट में विचार करने के लिए आ, करने के लिए रहने का परामर्श दे, इस प्रकार से ये सब होता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते जो है दिए जाते हैं। आंसर हो जाएगा राज्य की समेकित निधि से। आंसर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। ये हमारा है ओम माइनस यानी ओम माइनस वन मीटर यानी ओम के पावर माइनस वन मीटर के पावर वन माइनस वन मात्रक पूछ रहा है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन हमारा यहाँ पे ई सही हो जाएगा। यहाँ पे देखिए मिलान करके बताना है। जैसे हमारा यहाँ पे लैक्टोमीटर दिया गया है, ये आपका दूध का शुद्धता हो जाएगा। एमीटर जो है यहाँ पे हो जाएगा विद्युत धारा हो जाएगा। हाइग्रोमीटर सापेक्ष आर्द्रता हो जाएगा। वोल्टमीटर जो है आपका विद्युत विभव हो जाएगा। आगे है, इनमें से किस प्रकार के अंगों की बुनियादी संरचना एवं उत्पत्ति समान होती है किंतु उनके कार्य जो है भिन्न होते हैं? आंसर हो जाएगा समजात, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है जीवाणु जनित रोग है? जीवाणु जनित जो है रोग है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। देखिए आप सभी लोग अच्छे से याद रखेंगे, डिप्थीरिया एक जीवाणु जनित रोग है, जबकि कंठमाला जो है आपका यहाँ पे पदार्थों की कमी से होती है। और यहाँ पे जो आपका छोटी चेचक दिया गया है, या आपका छोटी चेचक, पोलियो, ये सब आपका खसरा जो होता है विषाणु से यानी वायरस से होता है, ठीक है, विषाणु यानी वायरस से होता है। चलिए आगे हम देख लेते हैं। आगे हमारा प्रश्न है साठ नंबर, यह आपका बोला कि ध्वनि तरंगे। देखिए ध्वनि तरंगे की अगर हम बात कर लेते हैं, आंसर हो जाएगा ठोस तथा गैस दोनों माध्यम में चल सकती है। आंसर हमारा यहाँ पे डी सही हो जाएगा। मोटर कार में शीतल शीतलतन तरंग किस सिद्धांत पर कार्य करता है? आंसर हो जाएगा केवल संवहन हो जाएगा, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर बी। किसी उत्तल उत्तल दर्पण द्वारा अनंत तथा दर्पण के ध्रुव पी के बीच रखे बिंब के प्रतिबिंब की प्रकृति जो है क्या होगी? आंसर हो जाएगा आभासी तथा सीधा हो जाएगा। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो तिरसठ का देखिए इसका उत्तर आपका हो जाएगा यदि मेजेंटा और पीले रंग के दो वृत्त एक दूसरे को काटते हो तो प्रतिच्छेदित क्षेत्र का जो रंग होता है लाल होगा। यदि सियान और मेजेंटा रंग के दो वृत्त एक दूसरे को काटते हैं तो प्रतिच्छेदित रंग यानी क्षेत्र का जो रंग होता है नीला होता है, ठीक है। चलिए फ्यूज, फ्यूज में प्रयुक्त होने वाली तार की विशेषता होती है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उच्च प्रतिरोधक शक्ति, यहाँ पे सही निम्न कथनांक, निम्न गलनांक हो जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे बटे में। यहाँ पे देखिए ऊर्जा रूपांतरण दिया गया है और आपका युक्ति सही प्रक्रम दिया गया है, तो हम इसको अच्छे से मिला लेते हैं। देखिए जो आपका यहाँ पे ऊष्मा से विद्युत की बात कर लेते हैं तो आपका यहाँ पे ताप विद्युत संयंत्र हो जाएगा, वैद्युत से ध्वनि जो है आपका हो जाएगा लाउड स्पीकर, द्रव्यमान से ऊर्जा की अगर हम बात कर लेते हैं तो नाभिकीय रिएक्टर हो जाएगा, और विद्युत से यांत्रिक आपका हो जाएगा विद्युत मोटर, याद रखेंगे भूलेंगे नहीं। जब पानी में साधारण नमक मिलाया जाता है तो पानी के क्वथनांक बिंदु और हिमांक बिंदु पूछ रहा है। देखिए इसका उत्तर हो जाएगा क्रमशः बढ़ेंगे और घटेंगे, डी जो है हमारा यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, आप इसको भूलेंगे नहीं। आगे है काष्ठ, अस्थि और शंख के पुरातात्विक नमूनों का काल निर्धारण करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अपनाया जो है जाता है?
आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कार्बन चौदह। कार्बन चौदह इसका उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस एक को स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं? देखिए स्ट्रेंजर गैस की बात कर लेते हैं तो ये आपका क्रिप्टॉन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी क्रिप्टॉन। द्रवी द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस एलपीजी निम्नलिखित का मिश्रण है। निम्नलिखित का मिश्रण है तो ये आपका ब्यूटेन व प्रोपेन, ब्यूटेन और प्रोपेन इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक विस्फोटक पदार्थ नहीं है? विस्फोटक पदार्थ नहीं है तो आपका नाइट्रो क्लोरोफार्म हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सेवेंटी का डी करेक्ट हो जाएगा। धुआं में आंखों को प्रभावित करने वाला कौन सा शक्तिशाली उत्तेज्य होता है? बताइएगा दोस्तों। तो ये आपका हो जाएगा पैराक्सी एसिटीन, एसिटिल नाइट्रेट हो जाएगा। डी हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। एक रेडियो एक्टिव पदार्थ का अर्ध आयुकाल सत्तर दिन है। उसी समान पदार्थ के एक ग्राम पदार्थ का वजन कितने दिनों बाद जीरो दशमलव दो पाँच ग्राम होता है या फिर होगा? यह आपका हो जाएगा एक सौ चालीस दिन, एक सौ चालीस ऑप्शन नंबर ए। प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक तत्वों के नाम बताइए। आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड, पानी और सूर्य का प्रकाश। आंसर हमारा सी हो जाएगा। प्रोटीन संश्लेषण में निम्न कोशिकाओं में से किसकी भूमिका जो है सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? सबसे अधिक यहाँ पे महत्वपूर्ण है। आंसर हो जाएगा अंतःप्रद्रव्यी जलिका और राइबोसोम। बी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। मनुष्य के शरीर के किस अंग में लिम्फोसाइट का निर्माण होता है? देखिए लिम्फोसाइट की बात कर लेते हैं तो आपका अस्थि मज्जा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे बी जो है सही आंसर हो जाएगा। किसी सामान्य व्यक्ति में रक्त के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही है? तो सही हमारा हो जाता है ऑप्शन नंबर डी। बोला कि रक्त में डब्ल्यू बी सी की तुलना में बिंबाणु जो है अधिक होते हैं, तो हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषण ऑक्सीजन की अपेक्षा जो है अधिक शीघ्रता से रक्त की हीमोग्लोबिन में घुल जाता है? हीमोग्लोबिन में आंसर आपका हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड, सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं, इनमें से कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है? देखिए अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है तो ये आपका हो जाएगा लार ग्रंथि। बाकी थायराइड है, पीनियल है और अधिवृक्क भी है। मस्तिष्क तथा मेरुरज्जु पर चढ़ी झिल्ली में सूजन आ जाने से होने वाले रोग पूछ रहा है।
तो ये आपका हो जाएगा मेनिनजाइटिस हो जाएगा, डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए आगे प्रश्न है, यहाँ पे मिलान करने वाला है। देखिए जो आपका यहाँ पे एड्रीनलिन दिया गया है ये आपका हो जाएगा क्रोध, क्रोध भय खतरा हो जाएगा। एस्ट्रोजन जो है दोस्तों ये आपका हो जाएगा स्त्रियाँ। इंसुलिन जो है ये आपका हो जाएगा ग्लूकोज, और फेरोमोन जो है ये आपका हो जाएगा गंध के बोध से साथी को आकर्षित करना, ठीक है। यदि एक व्यक्ति केवल दूध, अंडे एवं रोटी का आहार ग्रहण करता है तो उसे रोग हो सकता है, तो स्कर्वी का ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए सही हो जाएगा। सभी प्रकार के कैंसर की चिकित्सा हेतु निम्नलिखित में से कौन सा उपचार जो है नवीनतम है? तो नवीनतम की अगर हम बात कर लेते हैं तो तीव्रता अधिमिश्रित विकिरण चिकित्सा I M R T हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला है कि पौधों में गंधक की कमी के लक्षण सर्वप्रथम प्रकट होते हैं, सर्वप्रथम प्रकट होते हैं तो ऊपरी पत्तियों पर, डी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। यहाँ पर भी मिलान करके बताना है तो हम इसको अच्छे से आ, मिला लेते हैं। 84 नंबर देखिए जो आपका यहाँ पे प्लेग दिया गया है ये आपका हो जाएगा जीवाणु, ठीक है। एड्स आपका होता है वायरस से यानी विषाणु से। गंजापन जो आपका आपका होता है कवक से होता है, और मलेरिया जो आपका होता है ये आपका प्रोटोजोआ हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे है, बोला कि बेसिलस, बेसिलस थुरिनजिएंसिस का उपयोग जो है होता है। आंसर हो जाएगा जैविक कीटनाशक, जैविक कीटनाशक ऑप्शन नंबर बी। आगे प्रश्न है, बोला कि क्लिंकर, क्लिंकर थ्योरी का संबंध निम्न में से किस घटना से है? तो ये आपका होता है काल प्रभावन से, काल प्रभावन ऑप्शन नंबर सी। ये आपका मैथ्स का क्वेश्चन है, तो इसका टारगेट बैच देखिए स्टार्ट तो हम बोल रहे हैं कि करने के लिए, लेकिन हो नहीं पा रहा है, तो बहुत जल्द हम स्टार्ट करेंगे। तो आगे देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस स्थान पर पंद्रहवां अंतर्राष्ट्रीय सूफी रंग महोत्सव 2022 का आयोजन जो है किया गया है? तो 97 की अगर हम बात कर लेते हैं तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Ajmer, Ajmer इसका उत्तर हो जाएगा। 2022 के यहाँ पे देखिए आगे हमारा प्रश्न है, 2022 के लिए साहित्य के नोबेल पुरस्कार से किन्हें सम्मानित किया गया है? तो किन्हें सम्मानित किया गया है? तो Annie Ernaux, Annie Ernaux option number A. अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 का विषय क्या था? देखिए 2022 का जो विषय रहा है दोस्तों ये आपका हो जाएगा मानवता के लिए योग, डी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से वह कौन सा पहला देश है जिसने अपनी सड़कों पर चालक रहित वाहनों के परिचालन को अनुमति दिया है? आंसर हो जाएगा यूनाइटेड किंगडम, डी इसका सही आंसर हो जाएगा।
आगे हमारा प्रश्न है कि मनिका बत्रा निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो ये आपका हो जाएगा टेबल टेनिस, डी इसका सही आंसर हो जाएगा। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने निम्नलिखित में से कहाँ भारत के दूसरे आ, दूसरे राष्ट्रीय मॉडल वैदिक स्कूल का उद्घाटन किया है? आंसर हो जाएगा पुरी ओडिशा, यानी D sorry option number B इसका उत्तर हो जाएगा। किस देश ने हाल ही में चीन को हरा करके एफ आई बी ए महिला बास्केटबॉल विश्व कप 2022 का खिताब जो है जीता है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सितंबर 2022 में किस राज्य में पहली बार नागा मिर्च महोत्सव आयोजित जो है किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा नागालैंड, ऑप्शन नंबर डी। चलिए, निम्नलिखित में से किस देश का हार्लेम शहर मांस के विज्ञापनों पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला शहर जो है बन गया है? तो ये कौन बना है बताइएगा। ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नीदरलैंड। भारतीय सेना ने हाल ही में कहाँ पर्वत प्रहार सैन्य अभ्यास किया है? देखिए सैन्य अभ्यास की बात कर लेते हैं तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लद्दाख। आगे प्रश्न है, किस राज्य के मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग ने हाल ही में अम्मा योजना की शुरुआत किया है? देखिए अम्मा योजना की बात कर लेते हैं तो ये आपका सिक्किम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगस्त 2022 में किसे लद्दाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित यहाँ पे किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा option number A, Dalai Lama. अगस्त 2022 में किसे लद्दाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित जो है किया गया है? आंसर हो जाएगा दलाई लामा, ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। जलवायु लचीलापन और काम कार्बन, सॉरी फिर से पढ़ लेते हैं। जलवायु लचीलापन और कम कार्बन विकास के लिए किस राज्य ने यूनेप के साथ जो है समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बिहार इसका सही आंसर हो जाएगा। बिहार राज्य बैडमिंटन एसोसिएशन के बैनर तले राज्य स्तरीय बैडमिंटन रैंकिंग टूर्नामेंट का आयोजन कहाँ जो है किया गया था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गया। गया इसका उत्तर हो जाएगा। प्रत्येक वर्ष विश्व कपास दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सात अक्टूबर को। क्या हो जाएगा? सात अक्टूबर को, भूलेंगे नहीं आप सभी लोग। भारत का पहला ड्रोन फॉरेंसिक अनुसंधान केंद्र जो है कहाँ पे शुरू हुआ है? तो ये आपका शुरू हुआ है केरल में, डी इसका उत्तर हो जाएगा। बिहार इन्वेस्टर मील, फिर से पढ़ लेते हैं, बिहार इन्वेस्टर मीट 2022 का जो आयोजन है कहाँ पे किया गया है? तो ये किया गया है पटना, ऑप्शन नंबर सी।
बिहार विधान परिषद में किस एप्लीकेशन का उद्घाटन किया गया है जिसके बाद बिहार विधान परिषद डिजिटल व्यवस्था को यानी डिजिटल व्यवस्था देने वाला देश का पहला सदन जो है बन गया है? आंसर हो जाएगा ई विधान एप्लीकेशन, सी इसका इसका उत्तर हो जाएगा। किस बिहारी बॉलीवुड अभिनेता या फिर अभिनेत्री को चुनाव आयोग ने अपना नेशनल आइकॉन जो है बनाया है? आंसर हो जाएगा Pankaj Tripathi, option number B. आगे प्रश्न है, रसायन शास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2022 से निम्नलिखित में से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ई हो जाएगा। देखिए रसायन विज्ञान के क्षेत्र में अमेरिका के स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की कैरोलिन बेट्रोजिक हो जाएगा, डेनमार्क के कोपेनहेगन विद्यालय के मॉर्टन मेल्डन और अमेरिका के यहाँ पे जो के बेरी शार्पलेस हो जाएगा। ठीक है, याद रखेंगे सभी लोग। तो इन लोग को दिया गया है, एक से अधिक उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से बिहार के किस शहर या फिर जिले में जल एवं भूमि प्रबंधन जो है संस्थान स्थित है? यह आपका पटना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। जलकुंड बांध बिहार के किस जिले में स्थित है? आंसर हो जाएगा अठारह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मुंगेर, याद रखेंगे मुंगेर। बिहार के निम्नलिखित जलों जिलों की जनसंख्या घनत्व के अवरोही क्रम के अनुसार व्यवस्थित करें और सही कूट का यहाँ पे चयन करें। आंसर हो जाएगा सी, यानी बेगूसराय हो जाएगा, वैशाली हो जाएगा, दरभंगा हो जाएगा और आपका यहाँ पे पटना हो जाएगा। कृषि लागत और मूल्य आयोग को कितनी फसलों के लिए एमएसपी पर सलाह देना अनिवार्य है? आंसर हो जाएगा तेईस, ऑप्शन नंबर सी। भारत में 200 सेंटीमीटर से अधिक वार्षिक वर्षा एवं ढलान वाले पहाड़ी इलाकों के लिए कौन सी फसल जो है उपयुक्त है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चाय। याद रखेंगे चाय जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारत में सबसे अधिक नलकूपों और पंपसेटों का प्रयोग जो है कहाँ पे होता है? तो सबसे अधिक की अगर हम बात कर लेते हैं तो यह हमारा उत्तर प्रदेश यानी यूपी में होता है। कहाँ पे होता है? यूपी में। भारत में सीसा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य निम्नलिखित में से कौन सा है? तो ये आपका राजस्थान हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादन है? तो दुग्ध की अगर हम बात कर लेते हैं तो अपना भारत ही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। बिहार का पहला रामसर स्थल कांवरताल निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है?
तो बताइएगा दोस्तों, यह हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बेगूसराय में। क्या हो जाएगा? बेगूसराय। बिहार का वह जिला जिसने 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक जनसंख्या वृद्धि दर्ज किया है, तो ये आपका हो जाएगा मधेपुरा। क्या हो जाएगा? मधेपुरा। निम्नलिखित में से कौन सा जलडमरू मध्य लाल सागर और अदन की खाड़ी को जोड़ता है? आंसर हो जाएगा option number B Bab el Mandeb, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। वर्ष 2019 से 20 में स्थित कीमतों पर बिहार की जीएसटी में वृद्धि की जर, जो इसका दर है क्या रखा गया है दर, तो देखिए इसकी दर की अगर हम बात कर लेते हैं तो ये आपका हो जाएगा दस दशमलव पाँच, साढ़े दस परसेंट। केंद्र सरकार ने दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए राज्यों द्वारा शुद्ध उधार लेने के लिए लेने के संबंध में कितने प्रतिशत की कमी प्रतिशत की सीसा की अनुमति दिया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा G S sorry G S D P का चार प्रतिशत। गरीबी के मापन की कार्यप्रणाली की समीक्षा यहाँ पे देखिए बोला गया है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, श्री रंगराजन समिति हो जाएगा। आगे के स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022 में पटना का जो स्थान है क्या था? देखिए पटना के स्थान की बात कर लेते हैं तो यह हमारा हो जाएगा अड़तीस, ऑप्शन नंबर सी। भारत में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना किस वर्ष जो है शुरू किया गया है? तो 2015 हो जाएगा, ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए सही आंसर हो जाएगा। ऑनलाइन विवाह ऑनलाइन विवाद समाधान के उपयोग को व्यापक बनाने के लिए नीति आयोग द्वारा गठित समिति के अध्यक्ष जो है कौन है? देखिए ये आपका हो जाएगा सेवानिवृत्त न्यायमूर्ति अर्जुन कुमार सिकरी, इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि बिहार के राजगीर में नेचर सफारी का उद्घाटन जो है कब हुआ है? आंसर हो जाएगा 26 मार्च 2021। भारत का पहला म्यूजियम बियनाले कहाँ आयोजित जो है किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पटना। लुपेक्स एक संयुक्त मिशन है, लुपेक्स। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ये आपका हो जाएगा भारत और जापान का, भारत और जापान का। मियावाकी विधि क्या है? मियावाकी विधि क्या है? तो नवी यानी सॉरी माफ़ कीजिएगा, वनीकरण की एक विधि है, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारतीय भारतीय आर्थिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित को उनकी स्थापना के अनुसार कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें और सही कूट का यहाँ पे चयन करें। तो ये आपका तीन चार दो एक यानी क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक हो जाएगा, नाबार्ड हो जाएगा, सेबी हो जाएगा और आपका इरडाई हो जाएगा, ठीक है। वर्तमान थोक मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष क्या है? तो ये आपका हो जाएगा 2011 से 12, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट।
आईएलओ के अनुसार 2020 में भारत में बेरोजगारी दर क्या थी? तो बेरोजगारी दर की बात कर लेते हैं। तो देखिए ये आपका हो जाएगा सात दशमलव ग्यारह यानी सात दशमलव एक एक परसेंट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। भारत के कितने राज्य बांग्लादेश की सीमा को छूते हैं? ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो हमारा उत्तर जो है यहाँ पे सी हो जाएगा पाँच। अब पांचों का नाम याद रखेंगे, जैसे पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, असम, मिजोरम, मेघालय हो जाएगा, ठीक है। तो इसको आप अच्छे से, और ये सबसे अधिक लंबा होता है, मतलब अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा चार हज़ार छियानवे किलोमीटर होता है, चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर। कौन सा पठार मलनाड और मैदान में विभाजित है? ये आपका हो जाएगा कर्नाटक। पाथरो और जयंती डैश की सहायक नदियां हैं, तो ये आपका हो जाएगा option number C Ajay. Ajay इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे प्रश्न हमारा बोल रहा है कि निम्नलिखित में से बिहार के किस जिले में भारत सरकार द्वारा निकेल के भंडार की खोज किया गया है? तो हमारा ऑप्शन जो है ई हो जाएगा। देखिए बिहार के गया, औरंगाबाद, औरंगाबाद, नवादा, जमुई, रोहतास, ये सब जिला में देखा जाए तो निकेल की भंडार की खोज किया गया है, तो हमारा ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। मंझार कुंड कहाँ पर अवस्थित है? तो ये आपको रोहतास में देखने को मिलता है। बिहार के निम्न में से कौन सा क्षेत्र सल्तनत के पतन के बाद जौनपुर के सरकी शासन के अधीन जो है आया है? आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, दरभंगा से बक्सर तक, ए हो जाएगा। जीएसटी के तहत सम्मिलित करों से राज्यों की राजस्व प्राप्ति 2017 से 22 की अवधि के दौरान डैश बढ़ने का अनुमान जो है लगाया गया है, यानी लगाया गया था। ऑप्शन हमारा यहाँ पर दिया गया है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों सी हो जाएगा चौदह प्रतिशत। वर्ष उन्नीस बीस में बिहार में निम्न में से किस चाव, चावल की अधिकतम उपज हुई है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अगहनी चावल, ऑप्शन नंबर बी। बिहार शताब्दी निजी निजी नलकूप योजना के अंतर्गत अधिकतम अनुदान प्रदान की जाती है पंद्रह हजार रुपये, ऑप्शन नंबर सी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस राज्य के शहडोल में पेसा एक्ट यानी पेसा एक्ट जो है लागू किया है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हरियाणा। तो दोस्तों आप सब लोग का यहीं पर सेट समाप्त होता है। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा और डेली आपका Bpsc का सेट जो है आपको कंप्लीट कराया जाएगा। मिलता है एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद।